दोस्तों, स्वागत है आपका टेट मैथ विद कॉन्सेप्ट में। हम लोग अपने सेकंड semester की क्वेश्चन आंसर सीरीज को कर रहे हैं, जैसा कि आप लोगों ने देखा है ऊपर। उसके बाद हम लोग इस, उस सीरीज का आज दूसरा पार्ट कर रहे हैं। तो जैसा कि हम देख रहे हैं 2.3 के जो क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं वो आपके सामने दिए गए हैं। हम इस क्वेश्चन आंसर को शुरू करने के पहले अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें। स्टार्ट करते हैं अपना सेशन। तो दिया गया है यहाँ पे three x is equals to two x plus eighteen. इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं, मैंने पिछले वीडियो में भी समझाया था कि हम अब यक्स वाले टर्मों को एक साथ करेंगे और जितने नंबर वाले टर्म है, जैसा कि यहाँ देख रहे हो माइनस थ्री है, माइनस फाइव है, तो संख्याओं को एक पास करेंगे और जितने यक्स वाले या वाई वाले या जेड वाले यानी बीजीय व्यंजक के टर्म हैं उनको हम एक पास करेंगे। ठीक है, तो आप देखो टू यक्स को इधर लाना पड़ेगा यक्स के पास, ठीक है, तो इधर ला सकते हैं। तो जब इधर लाएंगे तो ये अट्ठारह खाली हो जाएगा और कोई दिक्कत नहीं है कि इसको इधर लाएं इसको इधर लाएं, चाहे इधर ले जा सकते हो, लेकिन एक ही तरफ अंकों को करना है और एक ही तरफ यक्स वालों को करना है। तो आपके बाएं साइड में थ्री एक्स दिया ही है और जब टू एक्स को इधर लाओगे तो ये किसके साथ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस के साथ। तो हम यहाँ लिख सकते हैं माइनस टू एक्स, because मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि संख्या अपने से पहले वाले चिन्ह को लेके चलती है और इस टू एक्स के पहले दोस्तों आपके टू एक्स के पहले क्या है, प्लस है, तो इधर आएगा तो ये क्या होगा, माइनस। अच्छा, अब अट्ठारह के पास क्या है, प्लस, तो वो प्लस के साथ ही बना रहेगा। ये याद रखना, संख्या अपने से बाएं वाले चिन्ह को लेके चलती है और अट्ठारह के बाएं पे क्या है, प्लस, तो हम लिख देंगे अट्ठारह। अब देखो होता क्या है कि इस थ्री एक्स के पहले क्या है, प्लस, और इसके पहले क्या है, माइनस। तो देखो आंसर क्या होगा कि एक चीज याद रखना कि अगर बड़ी संख्या के पास प्लस है तो आंसर प्लस में आएगा, अगर बड़ी संख्या के पास माइनस है तो आंसर माइनस में आएगा। तो बड़ी संख्या कौन सी है, थ्री एक्स है, तो इसके पास क्या है, प्लस है, तो यानी आंसर किस में आएगा, प्लस में ही आएगा। तो आप लोग प्लस लगा के सेट कर दो पहले। अब बात आती है ये दोनों यक्स हैं तो यक्स तो घटेगा नहीं, यक्स ऐसे का ऐसे ही रहेगा, अंक घटते हैं दोस्तों। तो तीन में से दो घटाओगे कितना आएगा, एक आएगा। तो आंसर कितना आ गया, one x is equals to eighteen. Clear, I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो दिया गया है क्वेश्चन नेक्स्ट हमारा दिया गया है five t minus three is equals to three t minus five. देखो मैं आपको क्या बताऊं कि इस तीन को इधर भेज दोगे तो ये पांच के पास पहुंच जाएगा और इस थ्री टी को इधर लाओगे तो हम लिखना स्टार्ट करते हैं। तो हम लिखेंगे फाइव टी, देखते हैं कैसे करा जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो, अगर हम इस तीन को इधर भेजेंगे तो प्लस हो जाएगा, जो कि यहाँ पे प्लस के साथ हो गया है, और इस थ्री टी को इधर करोगे तो माइनस के साथ हो जाएगा, तो ये माइनस के साथ हो गया है। अब देखो मैंने कहा था जिस संख्या के पास चिन्ह बड़ी संख्या के पास जो चिन्ह होगा वही आंसर में आएगा। तो आपको दिख रहा है बड़ी संख्या कौन सी है, फाइव टी है, तो इसके प्लस क्या है, प्लस है, तो आंसर में क्या आएगा, प्लस आएगा। तो आप वहां पे क्या कर दो, प्लस कर दो। उसके बाद नेक्स्ट हमारा क्या करोगे, अब पांच में से तीन घटाओगे तो आपको क्या मिलेगा, दो टी।
ठीक है? तो आपको मिलेगा दो टी। अब दो टी तो हो गया, अब इधर क्या है तो आपको मैंने बताया कि संख्या के पहले ध्यान से देखना है कि बड़ी संख्या के पहले चिन्ह कौन सा है। तो आपको दिख रहा होगा बड़ी संख्या के पहले चिन्ह कौन सा है, माइनस का, तो आप माइनस लगा दो। और जब भी चिन्ह विपरीत हो तो संख्याओं को तुरंत घटा देना चाहिए। तो चिन्ह विपरीत है यानी तीन के पास प्लस है और दो, पाँच के पास क्या है, माइनस है। सो इसलिए जब हम घटा देंगे तो दो आएगा और मैंने हमने कहा कि बड़ी संख्या के पहले जो चिन्ह होता है उसको लगा देना चाहिए। अब आपको दिख रहा होगा इस टी के पास ये जो दो है ये गुणा कर रहा है, याद रखना दो क्या कर रहा है, गुणा कर रहा है। तो हम लिखेंगे टी बराबर, टी बराबर क्या हो जाएगा, दो अगर गुणा कर रहा है तो माइनस दो के पास जब दो आएगा तो क्या करेगा, भाग करेगा, ठीक है। तो हम इसको लिख सकते हैं माइनस दो बटे में दो, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, माइनस एक, क्योंकि दो से जब दो को काटोगे तो आंसर में क्या आएगा, माइनस एक, ठीक है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, तो मैंने आपको बताया जिस तरह से कि पाँच यक्स और यहाँ पे क्या है थ्री यक्स, तो फिर इस तीन यक्स को इधर लेते आओ, तो ये हमारा हो जाएगा five x minus three x, तो ये हो जाएगा हमारा, देखो पाँच यक्स तो यहाँ है तो हमने लिख लिया, इस तीन यक्स को हमने इधर भेज देना है, तो ये प्लस के साथ था क्योंकि संख्या अपने से बाएं तरफ वाले चिन्ह को लेके चलेगी, तो क्या हो गया प्लस के साथ था तो इधर आ जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे हो गया five x minus three x. अभी यहाँ पाँच है और नौ को इधर भेजोगे तो फिर माइनस के साथ आएगा, तो ये हो जाएगा। अब मैंने बताया कि संख्या इसमें से बड़ी कौन सी है, तो पाँच एक्स, चिन्ह कौन सा है प्लस का, यानी आंसर प्लस में ही आएगा, और पाँच में से दो तीन घटाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, दो मिलेगा और यक्स हो जाएगा, तो दो यक्स तो हो गया। अब इधर देखो फिर वही चीज़ है कि बड़ी संख्या के पास क्या है माइनस, तो आंसर माइनस में ही आएगा, याद रखना। पाँच में से नौ घटाओगे या नौ में से पाँच घटाओगे तो बात वही आएगी कि चार लिखना है हमें। अब हम यक्स बराबर क्या लिख सकते हैं, तो यक्स यहाँ यक्स के साथ जो दो है दोस्तों वो क्या कर रहा है, वो गुणा कर रहा है, तो जब इधर जाएगा माइनस चार के पास तो क्या करेगा, भाग करेगा, तो माइनस चार बटे क्या लिख देंगे हम, दो लिख देंगे, ठीक है। तो हमारा आंसर हो जाएगा माइनस चार बटे दो, तो दो से दो, दो से चार को काटोगे तो कितनी बार में आएगा, दो बार में आएगा, तो आंसर हो जाएगा माइनस दो। तो इस तरह से हमारा आंसर हो गया माइनस दो। हम लोग अपने अगले क्वेश्चंस को देखते हैं। तो आप देख पा रहे हो कि नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है four z plus three is equals to six plus two z. अब देखो इस तरह का क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ ऊपर कई बार दोस्तों, तो इसको आप लोग लगाइएगा। इस दो को इधर कर दीजिएगा तो four z minus two z हो जाएगा, इस तीन को इधर कर देंगे तो छः में से तीन घट जाएगा। क्लियर, इसको लगाइएगा खुद से। इसी तरह से ये वाला भी क्वेश्चन है, इनमें से भी यक्स को एक तरफ करना है तो यहाँ पे यक्स के पास माइनस है, इधर यक्स को करोगे तो प्लस हो जाएगा, और इस एक को उधर भेजना है तो एक के पहले क्या है माइनस है, तो इधर भेजोगे तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है।
इसी तरह से ये वाला क्वेश्चन जो है इसको हम लोग लगाते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन को मैंने एक और वीडियो में आपको समझाया था कि जब ये ब्रैकेट दिखे तो पहले हमें मल्टीप्लिकेशन करा देना है इसके अंदर, ठीक है। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे लिखा जाएगा ये। तो हम देखते हैं ये, तो हम देख रहे हैं, देखो ये x प्लस फोर जो है ये पूरा का पूरा यहाँ हमने लिख लिया है। अब ये जो तीन जो है ये जब यक्स में गुणा करेगा तो आपको मिलेगा थ्री यक्स, जो कि हमने यहाँ पे लिखा है, जब तीन से गुणा करेगा। फिर ये तीन जब एक में गुणा करेगा तो मिलेगा माइनस तीन, क्लियर। उसके बाद प्लस सात था ही वहां पे तो हमने लिख लिया। अब ये जो यक्स है थ्री यक्स और एट यक्स, इनको एक पास कर लो तो थ्री यक्स के पहले क्या है, प्लस है, इधर आएगा तो क्या होगा माइनस, तो इसको हम लिख सकते हैं eight x and minus three x. क्या लिख सकते हैं, eight x minus three x. अब ये जो चार आपको दिख रहा है एट यक्स के पास, इसको जब इधर भेजोगे तो ये किसके साथ आएगा, तो माइनस के साथ आएगा। तो बिल्कुल आसानी से करना होता है दोस्तों, परेशान नहीं होना चाहिए। तो हम चार को जब इधर भेजेंगे तो किसके साथ आएगा, माइनस के साथ आएगा, तो उसको लिखते हैं। तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस चार और ये माइनस तीन पहले से था और ये प्लस सात पहले से था। अब देखो जब ऐसी कंडीशन आती है तो हमेशा याद रखो कि जो समान चिन्ह वाले होते हैं पहले इनको सॉल्व करना चाहिए। तो दोनों के पास क्या है, समान चिन्ह है, और समान चिन्ह वाले अंक हमेशा जुड़ जाते हैं, चाहे वो दोनों प्लस के साथ हों चाहे दोनों माइनस के साथ हों। तो समान चिन्ह वाले अंक हमेशा जुड़ जाते हैं। तो चार और तीन कितना हो जाएगा, सात। बस फर्क इतना है कि जो चिन्ह रहेगा इन दोनों के पास वही वाला चिन्ह यहाँ पे लगेगा। तो हमेशा याद रखना कि आप समान चिन्ह वालों को पहले सॉल्व करोगे, ठीक है, हमेशा समान चिन्ह वालों को पहले सॉल्व करोगे। अब आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे हो जाएगा माइनस सात है और ये प्लस के साथ है, सात है, तो सात में से सात घटेगा आएगा दोस्तों कितना आएगा, तो ये आएगा हमारा जीरो, ठीक है। उसके बाद दिया गया है दूसरे साइड में कि आठ में से तीन घटाओगे तो कितना आ जाएगा, तो पहुंच जाएगा हमारे पास पांच यक्स। कितना हो जाएगा, पांच यक्स। अब ये जो पांच है ये यक्स के साथ क्या कर रहा है, तो यहाँ पे गुणा कर रहा है, तो जब हम इधर करेंगे तो ये क्या करेगा, भाग। तो यक्स बराबर हो जाएगा जीरो बटा पांच। याद रखना जब किसी भी संख्या से किसी भी संख्या से अगर आप जीरो में भाग कर रहे हो तो आपका आंसर हमेशा क्या आएगा, जीरो ही आएगा। इस चीज को बिल्कुल याद रखना कि अगर इससे आप जीरो में भाग करोगे तो आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। अगर किसी संख्या में जीरो से भाग किया जाता है, यानी जीरो अगर हर में रहे तो आंसर इनफाइनाइट हो जाता है, यानी अनंत हो जाता है। तो इस तरह से हमारा छठवां वाला क्वेश्चन लगेगा। हम सातवां वाला क्वेश्चन देखते हैं कैसे लगेगा दोस्तों, उसको देखते हैं हम लोग। तो हमारा आठवां क्वेश्चन जैसा कि दिया गया है, x is equals to four upon five, फिर यक्स प्लस टेन। देखो इसको बड़े सावधानी से करना होगा। अब आप देखो दो तरीके से कर सकते हो। एक क्या कर सकते हो कि चार बटे पाँच का इसमें भी गुणा करा दो, फिर इसमें भी गुणा करा दो।
दूसरा तरीका मैं आपको आसान वाला बताता हूँ कि ये जो पाँच है ये यहाँ भाग कर रहा है, ठीक है। तो इसको पहले इधर भेज दो तो क्या करेगा, गुणा करेगा, यानी ये बाएँ साइड में हमारा हो जाएगा फाइव एक्स। क्या हो जाएगा, फाइव एक्स। अब आपके इधर साइड में केवल बचेगा चार, तो चार का जब हम गुणा कराएँगे तो हमारे लिए आसानी बनेगी क्योंकि इजी हो जाएगा। अब चार का यक्स में गुणा कराओगे तो चार यक्स मिलेगा, अदरवाइज वो बटे में जो पाँच है वो आपको थोड़ा समस्या करता लगाने में, ऐसा नहीं है नहीं लगता, लगेगा लेकिन आपको प्रॉब्लम करेगा। तो फोर एक्स हो गया एंड प्लस अब चार का जब दस में गुणा कराओगे तो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा हमारा चालीस। अब देखो जो चार यक्स है, अब इसको आप लोग लगाओगे, इसको हम बताएँगे नहीं, ठीक है। तो ये जो चार यक्स इसको इधर भेजोगे माइनस के साथ हो जाएगा, फिर आप लोग लगा लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं हमारा जो आठवां क्वेश्चन है उसको हम लगाते हैं। तो हमारा आठवां क्वेश्चन दिया गया है two x upon three plus one is equals to seven x upon fifteen plus three. क्या करेंगे हम, यक्स वालों को एक तरफ करेंगे, मतलब टू यक्स अपान थ्री इधर है, इस सेवन यक्स अपान फिफ्टीन को हम इधर लाएँगे तो ये हमारा हो जाएगा minus seven x upon fifteen, ठीक है। तो हम करते हैं उसको, तो ये हो गया हमारा two x upon three minus seven x upon fifteen, क्योंकि इसको इधर हम करेंगे तो माइनस के साथ हो जाएगा और ये प्लस वन है, इसको इधर करोगे तो माइनस के साथ हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन पहले से था और माइनस वन इधर आ गया, ठीक है। अब एलसीएम लोगे दोस्तों तो यहाँ पे आ जाएगा आपका फिफ्टीन। ध्यान से समझना इस चीज़ को कि जब एलसीएम लोगे तो आपका आ जाएगा फिफ्टीन। मैंने पिछले वीडियो में भी एलसीएम की चीज़ों को समझाया था आपसे कि अब जब एलसीएम ले लिया तो हमने फिफ्टीन आ गया। अब ये तीन से जब पंद्रह को काटोगे तो पांच बार में जाएगा, ध्यान से समझना इस चीज़ को, तीन से पहले पंद्रह को काटना है तो पांच बार में जाएगा। वो जो पांच आएगा वो दो यक्स में गुणा करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि तीन से हमने भाग दिया है तो तीन के ही अंश में हम गुणा करेंगे, ठीक है। तो जब दो यक्स में गुणा करोगे तो आपको कितना मिलेगा, तो यहाँ पे मिलेगा हमें दस यक्स, क्योंकि पांच दूना दस यक्स, और हमने किससे काटा था, तीन से, इसलिए तीन के अंश में ही हम वो जो भागफल आएगा उससे गुणा करेंगे, तो दस यक्स हो गया। और जब सात पंद्रह से काटोगे इस पंद्रह को तो एक बार में जाएगा, और एक का सात यक्स में गुणा करोगे तो आपको कितना मिलेगा, सात यक्स ही मिलेगा। इस चीज को भी याद रखना आप लोग ध्यान से। अब हम इसके बाद इधर देखेंगे तो तीन में से एक जाएगा तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तो हमारे पास मिल जाएगा दो। कितना मिल जाएगा, तो हमारे पास मिल जाएगा दो। अब ये पंद्रह यहाँ क्या कर रहा है, भाग कर रहा है, इधर क्या करेगा, गुणा। अच्छा अब ये तो गुणा करेगा, ठीक है, तो पंद्रह दूना कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, तो बराबर के इधर हम लिख सकते हैं ये हमारा कितना हो गया, तीस हो गया, ठीक है। ध्यान से समझना है, बिल्कुल ध्यान से। तो इधर तीस हो गया। अच्छा दस यक्स में से सात यक्स घटाओगे कितना मिलेगा, तो दस यक्स में से ये दस यक्स में से सात यक्स घटाओ कितना मिलेगा, तीन यक्स। तो यहाँ हम लिख सकते हैं three x is equals to thirty. अब इसके बाद यक्स का आंसर आप बताओगे, क्योंकि तीन यहाँ गुणा कर रहा है तो इधर क्या करेगा, भाग करेगा, तो तीस में जब दस या तीन से भाग कराओगे तो आंसर कितना आएगा, दस। इस तरह से हम अपना हमारा आठवां क्वेश्चन कंप्लीट होता है। हम अपना नौवां क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों।
तो जैसा कि दिया गया है दोस्तों हमारा नौवां question two y plus five upon three is equals to twenty six upon three minus y. देखो y को, इस y को माइनस वाई को जब इधर करोगे तो ये प्लस के साथ आएगा, तो इसको लिख सकते हो टू वाई प्लस वाई, ठीक है। याद रखना थोड़ा सा इसके बाद जब हम क्वेश्चंस को लगाएँगे तो थोड़ा सा हम डायरेक्ट चलेंगे। जैसे यहाँ पे टू वाई प्लस वाई हो गया ना, तो इसको हम डायरेक्ट थ्री वाई लिखेंगे। तो इस तरह से अब आपको थोड़ा सा जल्दी जल्दी करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा टू वाई प्लस वाई। अच्छा ये छब्बीस बटा तीन इधर ही था तो इसको इधर ही ऐसे नोट कर लो, तो ये हो जाएगा छब्बीस बटा तीन, और जब पाँच बटा तीन इधर करोगे तो माइनस के साथ आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया माइनस के साथ छब्बीस बटा तीन माइनस पाँच बटा तीन। एलसीएम लोगे तो आपको मिलेगा तीन ही, ठीक है। तो याद रखना यहाँ पे तीन और तीन दोनों में था, इसलिए हमारा एलसीएम तीन हो जाएगा। जब सेम रहे तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो आप 26 में से पाँच जल्दी से घटा दो तो कितना आ जाएगा, 21 आ जाएगा। तो यहाँ पे आप 21 लिख लो डायरेक्ट, ठीक है। अब देखो इस तीन से जब 21 को काटोगे तो कितना मिलेगा, तो आपको मिलेगा सात, ठीक है। याद रखना तीन सते इक्कीस यानी सात मिलेगा। अच्छा ये तो सात हो गया। अब हम इधर देखते हैं तो ये जो टू वाई प्लस वाई है ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री वाई। अच्छा थ्री वाई का मान कितना मिला है फाइनली आपको लास्ट में कितना लिखा गया है, तो कितना लिखा गया है, सात लिखा गया है। तो यानी थ्री वाई का जो मान मिला है वो हमें मिला है सात। अब y का जो मान मिलेगा वो आप लोग बताओगे, क्योंकि तीन यहाँ क्या कर रहा है, गुणा, इधर क्या करेगा, भाग, तो सात बटा तीन हो जाएगा। क्लियर। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दसवां नंबर क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन में देखोगे तो थ्री एम बराबर पाँच एम दिया है, तो ये पाँच एम प्लस के साथ इधर भेजोगे तो माइनस के साथ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा थ्री एम माइनस पाँच एम, कितना हो जाएगा, थ्री एम माइनस पाँच एम बराबर माइनस आठ बटा पाँच के। अब तीन एम में से पाँच एम घटाओगे तो मैंने बताया था बड़ी संख्या के पास वाला चिन्ह आपको मिलेगा, तो ये यहाँ पे मिल जाएगा माइनस, क्योंकि बड़ी संख्या कौन सी है, पाँच है, और तीन में से पाँच घटाओगे या पाँच में से तीन घटाओगे तो आपको क्या मिल गया, दो मिल गया। दो एम बराबर कितना हो गया, माइनस आठ बटा पाँच। यहाँ एक नई चीज सीखने वाली है, ध्यान से समझना, बिल्कुल ध्यान से। अगर आपको इस तरह से क्वेश्चन मिल गया कि माइनस इधर भी लगा है और माइनस इधर भी लगा है, बस एक चीज और ध्यान रखना है कि इसके बाद, यानी इसके बाद कुछ नहीं लिखा गया है और इसके इधर भी कुछ नहीं है, ना ही इधर भी कुछ है, तो जब ये दोनों तरफ अकेले इसी तरह से हों तो इनके माइनस आपस में कट जाते हैं। याद रखना इनके माइनस क्या हो जाएँगे, कट जाएँगे। अच्छा अब ये दो क्या कर रहा है, गुणा कर रहा है, इधर क्या करेगा, भाग करेगा। बिल्कुल ध्यान से समझना इस क्वेश्चन को, कभी नहीं गलत होगा, ठीक है। तो जब दो इधर भाग करेगा और पांच भी क्या कर रहा है, भाग ही कर रहा है, तो ये दोनों एक साथ बाई बाई हो जाएँगे, यानी जो पांच के साथ जो है वो दो आ जाएगा, पांच के साथ दो आ जाएगा, बिकॉज पांच तो पहले से भाग कर रहा है और दो जब इधर आएगा तो वो भी भाग करना चाहेगा, इसका मतलब ये पांच के साथ हो जाएगा, तो ये पांच के साथ क्या करने लगेगा, गुणा करने लगेगा, ठीक है।
तो याद रखना, अब देखो अब देखो, दो भी भाग कर रहा है आठ में और पाँच भी भाग कर रहा है। तो जब दो से आप काटोगे आठ को तो कितना मिल जाएगा चार? तो आंसर क्या हो जाएगा? चार बटा पाँच। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारी सीरीज़ फिनिश होती है। मैं आप लोगों को नेक्स्ट कुछ इबारती क्वेश्चंस को आपको दिखा के छोड़ के चले जाता हूँ, आप उसको लगाइएगा। हम लोग नेक्स्ट टाइम उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और हमारी अगली सीरीज़ का जो पार्ट होगा, तीसरा पार्ट, उसमें वो इबारती क्वेश्चंस लगाए जाएँगे। तो हम लोग देखते हैं कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। तो इस प्रकार के क्वेश्चन हैं जिनको आपको लगाना है, आप लोग इसको पढ़िएगा, ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोगों को समझ में आएगा तो अच्छी बात है, हम इसी तरह के क्वेश्चंस को कल हम लगाएँगे। सो आप लोग ट्राई कीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार जुड़े हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर कीजिए। तब तक के लिए thank you, thank you so much.